Hey kids, how are you all? Hope आप सब enjoy कर रहे हो, studies कर रहे हो, और ममा की help बगएरा भी सब कर रहे है So, let us start बच्चे, हमने previous वीडियो में क्या सीखा था? हमने what comes after सीखा था After का meaning क्या था? बाद में, कि उसके बाद में क्या आता है? अब हम new concept सीखेंगे, what comes before? कि इससे पहले क्या आता है? After means होता है, बाद में, before means होता है, पहले चिक है? हमने after में example लिया था, कि 1 के बाद आता है 2, बट 2 हम counting में नीचे लिखते हैं और what comes after में इससे बाद में लिखते हैं यही सीखाता, अब what comes before में क्या होता है बच्चे? हम 2 के counting में क्या करते हैं? 2 के बाद 3 लिखते हैं न? और क्या करते है? what comes before में भी लिखते हैं, इस idea मतलब क्या है? ऐसे ही लिखते हैं, but after में इस digit के बाद लिखाता before में इस digit से पहले लिखना है clear? 1 के बाद क्या आता है? 2 हमें पता है but 3 से पहले क्या आता है? यह भी तो जानना है न? तो क्या है बच्चे? देखो जब हम counting लिखते हैं, 1 के नीचे आता है 2, तो 2 चला जाएगा side में right side में, what comes after? after का means होता है बाद में, तो यह इसके बाद में लिखा जाएगा before का means होता है, उससे पहले 3 से पहले क्या आता है? तो उसको हम डालेंगे left side पे जो बाद में आता है, वो जाता है right side में और जो पहले आता है, वो आएका left side में तो 3 से पहले क्या आता है? 2, अब 2 हम यह नहीं लिखेंगे अब 2 हम लिखेंगे 3 से पहले clear? after का means क्या होता है? बाद में, before का means होता है, इससे पहले ठीक है? start करें बच्चे तो आप अपनी note books खोल लो, मैं आपके साथ साथ ही आप लोग note करोगे अब मैं आपके साथ साथ ही करेंगे ठीक है? तो what comes before में, पहले मैं आप lines draw कर लेंगी मैं आपको 5 to 6 examples सेंगी ठीक है? start किसे करेंगे? single digits से single digits में हम लेते हैं आज example 8 अब 8 से पहले क्या आता है? हमें counting सबको आती है आती है ना? तो 8 से पहले क्या आता है? we all know 7 आता है तो 8 से पहले 7 आता ना? अब हम 8 के बाद नहीं लिखेंगे 8 से पहले ही लिखेंगे क्योंकि हम क्या कर रहे है? what comes before before का meaning ही पहले होता है किस से पहले वाला बताने क्या होता है? इसके पहले क्या आता है? और लिखना भी इससे पहले ही होता है clear? single digit में आपने करा example 8 से पहले क्या आता है? 7 double digit में example लेंगे 1, 2, 12 अब 12 से पहले क्या आता है बच्चे? 1, 1, 11 क्या लिखेंगे? 1, 1, 11 समझाया? 12 से पहले क्या आता है? 11 और 11 लिखेंगे कहा? 12 से पहले clear? next we'll take the example of 3 5, 35 3, 5, 35 से पहले क्या आता है बच्चे? 3, 4 34 counting आती है न सबको? हमें ये भी बता है कि इसके बाद में क्या आता है और इससे पहले भी क्या आता है clear? next we'll take the example of 3 digits अब हमें example लेंगे 3 digits का like 205 अब 205 से पहले क्या आता है? 204 205 से पहले क्या आता है बच्चे? 204 clear till है? एक और example लेंगे और उसके बाद एक और ठीक है? पस उसके बाद हमें समझ आ जाएगा अब हम example लेते हैं 681 ठीक है? अब 681 से पहले क्या आएगा? 6 as it is आएगा 8181 से पहले क्या आता है? 8080 clear? are you all getting me? समझ आ रहा है न? 681 से पहले क्या आता है? 680 अब देखों लास्ट वाला कितना चलेंगे 800 से पहले क्या आता है? हो गई confused? 800 से पहले क्या आता है? हमें पता है 8 से पहले तो आता है 7 और 00 से पहले हमें ये भी पता है 99 आता है क्योंकि हमने क्या मामने सिखाई विया ना trick counting में क्या होता है? जब simple 99 होता है तो तो हमें पता है कि 100 आएगा ठीक है? और अगर 199 होता है हमें पता है 9 के जगे तो 0 आ जाता है 9 के बाद 0 आता है और 1 के बाद 2 आता है पता है ना मामने ट्रिक काउंटिंग में जिखाई थी ऐसे ही बच्चे इसमें confused नहीं हो ना 800 से पहले क्या आता है? 8 से पहले तो आता है 7 और 00 किसके बाद आता है हमेशा? 99 के बाद तो 0 से पहले क्या आएगा? 99 clear? तो 800 से पहले आया 799 clear? अब माम आपको बच्चे कुछ what comes before practice के लिए देंगी वो अब आपको note book में करना है आपको main concept सिखा दिया गया है ठीक है? एक बाद रिवाइस बता देती हूँ what comes after होते हैं बाद वाले what comes before होते हैं पहले वाले clear? hope you all are understood thank you